तो नेक्स्ट देखते हैं समास के बारे में। अब इसके बारे में जब संधि पढ़ी थी हमने, ओके, तब भी देख ही लिया था। तो समास में क्या होता है, कम से कम शब्दों में हम <clears throat> अधिक से अधिक अर्थ प्रकट करते हैं। मतलब दो शब्दों को मिला के एक शब्द बनाते हैं और वो या तो दो शब्दों के बराबर या एक लगभग एक आधे वाक्य के बराबर, जो एक मतलब पूरा वाक्य होता है उसका मीनिंग केवल उसी शब्द में आ जाता है। जैसे देशभक्ति, मुरलीधर, चौराहा, महात्मा, रसोई घर, ये सब। तो <clears throat> यहाँ पे और चीज़ समझने वाली क्या है कि समास तो हम जब उनको जोड़ देते हैं तो वो समास बन जाता है। जैसे संधि और संधि विच्छेद था, यहाँ पे भी समास और समास विग्रह है। तो यहाँ पे जब उनको तोड़ेंगे तो उस चीज़ को हम क्या कहेंगे, समास विग्रह। ओके, अब यहाँ पे क्या होता है, जो पहला शब्द जोड़ा जाता है उसको पूर्व पद कहते हैं, जो दूसरा शब्द जोड़ा जाता है उसको उत्तर पद कहते हैं। तो पहला वाला पूर्व, दूसरा वाला उत्तर, और उनको जोड़ के जो बना उसको समस्त पद कहते हैं। सब में पद लगा देना है। तो समास से बना समस्त, जो शब्द है वो समस्त पद है। तो ये चीज़ है। जैसे पूजा घर, तो पूजा करने का घर, पूजा करने के लिए घर या पूजा करने की जगह। तो पूजा एक अलग वर्ड है, पूजा का अलग मीनिंग होता है, ठीक है, पूजा करना। घर एक अलग मीनिंग होता है। उनको जोड़ के <coughs> सॉरी, उनको जोड़ के हमने पूजा घर बना दिया। अब वो पूजा घर हमको ये मीनिंग दे रहा है कि पूजा के लिए घर। तो ये जो चार वर्ड हैं, पूजा के लिए घर, ये केवल एक वर्ड से पता चल रहा है, पूजा घर। तो कम से कम शब्दों में अधिक से अधिक अर्थ को प्रकट कर देना, उस चीज़ को हम समास कहते हैं। अब समास के टाइप, तो हमारे समास सात तरीकों के होते हैं ये पूरे, ओके। तो तत्पुरुष, कर्मधारय, तो इनका डिटेलिंग भी करना बहुत ज़रूरी है समझना। द्विगु, बहुव्रीहि, द्वंद्व समास और अव्ययी भाव समास, और ये नत्र समास, नंग समास, जो भी इसका मतलब आ, बोला जाएगा प्रोनाउंसिएशन, तो ये हो गया। तो सातवां हो गया, सात तरीके का हमारे हो गए। उसके बाद इनको डिटेल में पढ़ते हैं। पहला हमारा तत्पुरुष समास। सो तत्पुरुष से शुरू होता है, तत्पुरुष, कर्मधारय, द्विगु, बहुव्रीहि, द्वंद्व, अव्ययीभाव और नत्र समास समास। ओके, तो ये बेसिक बेसिक यहाँ पे हो गया। अब शुरू करते हैं इनका कैटेगराइजेशन। पहला तत्पुरुष समास है। तो जिस समास में बाद का अथवा उत्तर पद प्रधान होता है। अब यहाँ पे हमने क्या देखी, दो चीज़ देखी, एक हमारा उत्तर पद है ये, और एक हमारे जैसे इस एग्जाम्पल में राजा पुत्र में राजा पूर्व पद है और एक उत्तर पद है। तो यहाँ पे ये चीज़ है। अब यहाँ पे हमने कुछ कैटेगराइजेशन, मतलब कुछ कैटेगरी समास की इसी बेसिस पे बना दी है कि इसमें से प्रधान कौन सा होगा। तो पूर्व पद प्रधान हो सकता है, उत्तर पद प्रधान हो सकता है, या कोई भी प्रधान नहीं हो सकता है, या दोनों प्रधान हो सकते हैं। तो उस हिसाब से कैटेगरी बना दी। तो पहला पूर्व पद है, दूसरा उत्तर पद पद। अब जैसे ये ही है, इसी में थोड़ा सा देख लेते हैं कि राजपुत्र की बात कर रहे हैं। यहाँ पे हम जो राजपुत्र, जो राजपुत्र कौन है, राजा का पुत्र। तो हम मेनली किसकी बात कर रहे हैं, एक इंसान की बात कर रहे हैं जो कि मतलब वो इंसान खुद राजपुत्र है। तो इस सेंस में अगर देखा जाए तो यहाँ पे राजा हमारा डोमिनेंट नहीं होगा, यहाँ पे हमारा पुत्र डोमिनेंट होगा। तो जो राजपुत्र है उसमें डोमिनेंट क्या है, हमारा उत्तर पद डोमिनेंस दिखा रहा है।
तो इस तरीके से ही हमने बोला है कि जब जिस समास में, ठीक है, पहला तत्पुरुष समास है, तो जिस समास में बाद का अथवा उत्तर पद, एक पूर्व पद एक, एक उत्तर पद है, उत्तर पद प्रधान हो जाता है तथा दोनों पदों के बीच का कारक चिन्ह लुप्त हो जाता है, उनके बीच का कोई चिन्ह नहीं रहता है, ठीक है। तो उसे और कारक चिन्ह मतलब यहाँ जैसे से है, के लिए है, से है, ये सब चीज़ें कारक हमने पहले ही पढ़ लिया, तो उसे तत्पुरुष कहते हैं। जैसे तुलसी कृत, सो तुलसी से कृत, रहा खर्च, रहा के लिए खर्च, मतलब हम बात तो एक तरीके की खर्च की ही कर रहे हैं, पर राह के लिए खर्च, तो मेन क्या है यहाँ पे, डोमिनेंस क्या है, प्रधान क्या है हमारा, खर्च है। ऐसी शराहत, शहर से आहत, राजा का कुमार या फिर राजा का पुत्र, राजपुत्र, तो राजकुमार दोनों में मेन क्या है, हम कि जिस इंसान की बात कर रहे हैं वो उसको हम राजकुमार कह रहे हैं, तो मेन प्रधान कुमार है और वो किसका है, वो राजा का, वो एक रिलेशन बताया जा रहा है। तो ये हमारा पहला तत्पुरुष समास हो गया। तत्पुरुष समास में अंतिम पद प्रधान होता है, मतलब वही हमारा उत्तर पद या अंतिम पद। इस समास में साधारणतः प्रथम पद विशेषण और द्वितीय पद विशेष होता है, मतलब सामान्य है, पर डिफरेंट भी हो सकता है, पर ऐसा नहीं, पहला विशेषण है, दूसरा विशेष है, मतलब इस विशेष की विशेषता बताई जा रही है और उन दोनों वर्ड को जोड़ दिया गया होता है। द्वितीय पद अर्थात बाद वाले पद के विशेष होने के कारण इस समास में उसकी प्रधानता रहती है, क्योंकि वो विशेष है। अब किसी चीज़ की विशेषता बताई जा रही है तो मेन चीज़ क्या है, जिसकी विशेषता बताई जा रही है वही मेन है, तो इस वजह से वो हमारा प्रधान होता है। अब इसके खुद के छह भेद होते हैं, ओके, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण। इसके छह भेद कैसे बने, तो जो इसमें <coughs> बात हुई है जैसे कि राजा का कुमार, एक का है, ओके, राह के लिए खर्च, ये के लिए है, ये सारे क्या है, कारक चिन्ह है हमारे, तो इसमें कारक हमारे यूज हो रहे हैं। तो कर्ता ने, कर्ता ने कर्म को, कर्ता को छोड़ दो और संबोधन को छोड़ दो, तो कर्म से लेके अधिकरण तक सारे के सारे जो भी हमारे कारक के हमारे कैटेगराइजेशन थे वही सारे यहाँ पे इन्होंने उनको तत्पुरुष कह दिया है। जैसे कि उसको बताएंगे कैसे, जब तत्पुरुष का, सॉरी तत्पुरुष, हाँ तत्पुरुष समास का विग्रह करेंगे, समास विग्रह करेंगे, जैसे ये है समस्त पद स्वर्ग प्राप्त, विग्रह क्या है, स्वर्ग को प्राप्त, तो इसमें को आ रहा है, तो ये कर्ता ने कर्म को, ये कर्म हमारा तत्पुरुष हो गया, यहाँ पे को आया वो कर्म तत्पुरुष हो गया, ये पहला, ये कर्म तत्पुरुष है या फिर इसको द्वितीय तत्पुरुष भी बोलते हैं, ओके, द्वितीय तत्पुरुष। तो इस तरीके से बीच में को आ रहा है तो ये हमारा कर्म या द्वितीय तत्पुरुष समास। तो जैसे कि ग्राहकत, ग्राहगत, तो ग्रह को आगत, तो यहाँ को बीच में आ रहा है। आप इनको <laughs> ब्रेक करके देख लेंगे कि इनका जो लंबा सेंटेंस बन रहा है तो उसके बीच में <laughs> क्या आ रहा है, को आ रहा है, से आ रहा है, के लिए आ रहा है, ये सब चीज़ें। तो उस हिसाब से ये हमारे तत्पुरुष समास हो जाएंगे काफ़ी तरीकों के। तो ये तो कर्म तत्पुरुष हो गया। उसके बाद ये बहुत सारे इसी स्लाइड में है, ठीक है, करण तत्पुरुष, करण में से आता है तो वाक वाग युद्ध, तो वाक से युद्ध, ये जैसे रस भरा तो रस से भरा, तो से जहाँ पे आ जाता है तो ये हमारा करण तत्पुरुष हो गया। और तीसरा हो गया हमारा संप्रदान, जहाँ पे हम को या के लिए इस्तेमाल करते हैं, जैसे देशभक्ति, देश के लिए भक्ति, विद्यालय, विद्या के लिए आलय, रसोई घर, रसोई के लिए घर, और हथकड़ी, हाथ के लिए कड़ी, राह खर्च, राह के लिए खर्च। तो यहाँ पे क्या देखना है, पहले तो ये देखना है जो बाद वाला हमारा है उत्तर पद वो प्रधान है कि नहीं, अगर वो प्रधान है तो तत्पुरुष समास हो गया। और फिर उसके बीच में क्या चीज़ आ रही है तो उस हिसाब से तत्पुरुष का भी पर्टिकुलर हम टाइप बता देंगे, तो ये संप्रदान तत्पुरुष हो गए। तो यहाँ से यूज़ हो रहा था और यहाँ को के लिए यूज़ हो रहा था। ऐसी अपादान में हमारा से तो यूज़ होगा ही, बट यहाँ पे वही वाली <laughs> बात है कि एक सेपरेशन वाली फीलिंग होनी चाहिए। तो जिसका प्रथम पद अपादान के चिन्ह से युक्त हो उसे तो अपादान तत्पुरुष कहते हैं। जैसे दूरागत, दूर से आगत, जन्मान, जन्म से अंध, और रण विमुख तो रण से विमुख, नेत्रहीन, नेत्र से हीन, मतलब नेत्र से अलग है, हीन है, देश से निकाला, देश से अलग कर दिया, तो ये चीज़ यहाँ पे कहीं ना कहीं होगा। तो देश निकाला, देश से निकाला, तो देश निकालने में मेन चीज़ क्या हो रही है, निकाला जा रहा है, मेन चीज़ प्रधान पद हमारा उत्तर पद है, इस वजह से ये तत्पुरुष है। और बीच में से है, उसमें सेपरेशन वाली फीलिंग है, तो इस वजह से ये हमारा अपादान टाइप का तत्पुरुष है। और ये द्वितीय, तृतीय, चतुर्थी, पंचमी, इनका अलग नाम है। फिफ्थ वाला है संबंध तत्पुरुष, जो काकी के होता है, तो इसको षष्ठी बोला है। मतलब ये भले ही वन टू थ्री से शुरू हुआ है, पहला ही हमारा क्या था, कर्म, पर क्योंकि कर्ता पहला होता है, जब कारक पढ़ते हैं तो कारक में हमारा कर्ता पहला होता है, कर्ता पहला होता है, तो <clears throat> तो ये जो कर्म है ये द्वितीय है, तो इसीलिए कर्म तत्पुरुष को हमने द्वितीय तत्पुरुष बोला इस वजह से। फिर ये हमने बढ़ाते गए, तो ये हम पढ़ रहे हैं फिफ्थ नंबर, फिफ्थ टाइप का तत्पुरुष समास पढ़ रहे हैं, पर क्योंकि संबंध अपने उसमें कारक में छठवें नंबर पर आता है तो षष्ठी तत्पुरुष हो गया। तो जैसे कि सेनापति, तो सेना का पति, तो रिलेशन की बात करिए, संबंध की, और यहाँ पे सेनापति में मतलब जो इंसान है वो सेनापति है, सेना का पति है मेन, तो प्रधान जो हमारा उत्तर पद हुआ यहाँ पे, ठीक है, प्रधान पद उत्तर पद हुआ इस जगह। तो इसी तरीके से श्रमदान, जैसे श्रम का दान, राज दरबार, राजा का दरबार, तो ये चीज़ यहाँ पे देखनी है। फिर ये हमारे हो गए, आखिरी आता है सिक्स्थ वाला अधिकरण तत्पुरुष, जिसको हम सप्तमी, सप्तमी तत्पुरुष भी बोलते हैं, जिसके पहले <coughs> पद के साथ अधिकरण में चिन्ह में पर <coughs> यूज होता है तो उसे अधिकरण कहते हैं। जैसे कि गृह प्रवेश, तो गृह में प्रवेश, तो ये हमारा क्योंकि प्रवेश किया जा, जा रहा है मेनली, तो यहाँ पे प्रधान हमारा प्रवेश है, प्रधान पद उत्तर पद है, तो ये तत्पुरुष हो गया समास। अब उसमें भी बीच में इसमें में या पर यूज हो रहा है, तो इस वजह से अधिकरण तत्पुरुष हो गया। तो तत्पुरुष के भेद को जानने के लिए हमें कारक पढ़ना जरूरी है, तो कारक कारक हमने पढ़ लिया है।
दूसरा है कर्मधारय समास। तो अभी हमने केवल एक पढ़ के बाहर निकले, ठीक है। अब दूसरा है कर्मधारय समास। जिस समस्त जिस समस्त पद का उत्तर पद प्रधान हो तथा पूर्व पद व उत्तर पद में उपमान, उपमेय तथा अथवा विशेषण विशेष संबंध हो। मतलब ये सेम उसी तरीके से कि उत्तर पद प्रधान हो, सेम जो पीछे तत्पुरुष था, पर यहाँ पे उत्तर पद में उपमान और उपमेय का रिलेशन हो या अथवा विशेषण और विशेष का संबंध हो, कर्मधारय समास कहलाता है। दूसरे शब्दों में शब्दों में वह समास जिसमें विशेषण तथा विशेष अथवा उपमान तथा उपमेय का मेल हो और विग्रह करने पर दोनों खंडों में एक ही कर्ता कारक की विभक्ति रहे, उसे कर्मधारय समास कहते हैं। पहचान विग्रह करने पर दोनों पद के मध्य में है जो के समान आ जाए, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे समझना, ये जो है जो के समान है। तो जब कर्मधारय की बात करेंगे तो जब उनको ब्रेक करेंगे समास को, समास विग्रह करेंगे तो ये है जो या के समान आ जाए। जैसे कि नव युवक, नव है जो युवक, जो युवक नव है, तो नव युवक ये हमारा कर्मधारय समास हो गया। युवक की विशेषता बताई जा रही है कि वो नया है, नव है, कम उम्र का है। जैसे पीताम्बर, तो पीत है जो अंबर, अंबर जो पीत है, है जो, और के समान, जैसे नीलकंठ, तो नील के समान कंठ है जिसका, या फिर नीला है जो कंठ, या जिसका कंठ, तो है जो यहाँ पे आ रहा है, या के समान भी बोल सकते हैं। तो ये हमारा कंठ, कंठ की विशेषता बताई जा रही है कि वो कंठ नीला है, तो इस वजह से ये हमारे सारे कर्मधारय समास है। पर यहाँ पे जो हमने एक चीज़ शुरू में देखी उसको बोला नहीं कि नीलकंठ में आप जो मेन प्रधान पद की बात करें तो कंठ की बात हो रही है मेनली, तो विशेष हमारा कंठ है, तो कंठ जो नीला है तो कंठ हमारा प्रधान पद कौन सा है, उत्तर पद यहाँ पे प्रधान पद है। उसके पास तत्, उसके बाद तत्पुरुष समास का उदाहरण बताओ। तत्पुरुष जिसमें प्रधान पद जो है वो उत्तर पद होना चाहिए। तो यहाँ पे राष्ट्रपति, राष्ट्रपति में मेन वो इंसान है और वो राष्ट्र का पति है, तो ये हमारा ये हो गया तत्पुरुष। उसके बाद <laughs> दूसरा निम्नलिखित में से तत्पुरुष समास का उदाहरण बताओ। ये कौन सा नहीं बोल रहा है, नहीं कौन है ये बोल रहा है, ठीक है कौन है, तो राजा का कुमार राजकुमार, ये तत्पुरुष समास हो गया, सिंपल सा, इसके लिए ज़्यादा पढ़ने वाली बात थी नहीं। पीताम्बर, ये हमने वो भी पढ़ा, ये हमारा क्या है, हमारा कर्मधारय समास है पीताम्बर। फिर इसमें कौन सा समास है, राजपुरुष में, तो राजपुरुष में हमारा तत्पुरुष, सिंपल सा, मेन जो प्रधान है हमारा पुरुष है, बाद वाला। फिर समास के भेद और आगे चलते हैं, तो दो तरीके के पढ़े हमने, तत्पुरुष और कर्मधारय। तीसरा आता है द्विगु समास। तो द्विगु समास में समझते हैं जिस समास पद का पूर्व पद संख्यावाचक विशेषण हो, ये <laughs> बहुत इंपॉर्टेंट है कि पूर्व पद जो है, सॉरी, तो वो संख्यावाचक विशेषण होना चाहिए, किसी तरह की संख्या उससे मतलब मिलती जुलती बात हो रही हो, मतलब उसमें संख्या कोई ना, संख्या का संकेत हो कोई हो, तो वह द्विगु समास कर्मधारय, द्विगु कर्मधारय समास कहलाता है। इस समास को संख्या पूर्व पद कर्मधारय भी कहा जाता है। इसका पहला पद संख्यावाची और दूसरा पद संज्ञा होता है।
ठीक है, दूसरा पद तो विशेष विशेष हमारा संज्ञा ही होता है नॉर्मली, दूसरा पद संज्ञा, पहला संख्यावाची। तो जिस भी समास में आ, हमारा संख्या आ जाती है पहले शुरू में, तो वो हमारा द्विगु समास हो जाता है। तो इसको पहचानना काफ़ी आसान है। तो सप्त सिंधु, तो सात सिंधुओं का समूह सप्त सिंधु, तो सात संख्या आ गई। दो पहर, तो दो पहरों का समूह, तो दो संख्या आ गई। उसके बाद हमारा त्रिलोक, तीनों लोकों का समाहार संख्या आ गई। तिरंगा, तीन रंगों का समूह, और दुवत्री, दो आनों का समाहार, और पंचतंत्र, पांच तंत्रों का समूह। तो ये सारे द्विगु समास है। तो द्विगु समास को पहचानना आसान है। उसके पास बहुव्रीहि समास, समास में आए पदों को छोड़कर जब किसी अन्य पदार्थ की प्रधानता हो। देखो यहाँ पे क्या है, ना तो पहला वाला प्रधान है, ना हमारा दूसरा वाला प्रधान है, ना पूर्व पद प्रधान है, ना उत्तर पद, कोई और ही अगर प्रधान हो, मतलब जो वर्ड है वो किसी तीसरे, मतलब किसी तीसरी चीज़ के बारे में बता रहा है। मतलब इसके अंदर जो दो वर्ड हैं जिससे मिलके ये बना है समास, ये समास है, ये दो वर्ड से मिलके बना है। तो ये इन दोनों की तो बात ही नहीं कर रहा है, ये जो इससे <laughs> मिलके वर्ड बन रहा है ये किसी और के बारे में अगर बात कर रहा है तो वो हमारा बहुव्रीहि समास हो जाता है। ठीक है, जैसे हमारा सबसे अच्छा एग्जाम्पल है दशानन, दस मुंह वाला, दशानन मतलब दस मुंह वाला। तो हम किसकी बात कर रहे हैं, हम रावण की बात कर रहे हैं। तो इस वजह से ये जो है ये हमारा बहुव्रीहि समास का एग्जाम्पल हो गया। नीलकंठ, नीला है कंठ जिसका, अर्थात शिव। तो नीलकंठ अभी ऊपर भी पढ़ा था हमने, वो हमारा कर्मधारय भी होता है और सेम चीज़ हमारा शिव भी होता है। पर हम किस सेंस में बोल रहे हैं कि जो जिस, जिसका कंठ नीला है तो वो शिव, तो हमारा बहुव्रीहि, और कंठ जो है नीला तो वो हमारा कर्मधारय। यहाँ पर दोनों पदों से मिलकर एक तीसरे पद शिव का संकेत किया गया, इसलिए यह बहुव्रीहि समास है हमारा। उसके बाद कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। सत सही में कौन सा समास है, देखो यहाँ सत आ जा रहा है सात, इस वजह से द्विगु। शताब्दी में कौन सा समास है, तो शताब्दी मतलब सौ सालों का समय, सौ यहाँ पे आ गया तो द्विगु। सप्तऋषि में समास है द्विगु, जहाँ भी संख्या आ जा रही है वहाँ द्विगु। तो हमने अभी तक कितने बड़े रिवाइज कर लेते हैं बहुव्रीहि समास। जब कोई तीसरा ही मतलब वर्ड हमारा प्रधान हो, वर्ड मतलब शब्द प्रधान हो, उन दोनों को छोड़ के, तो वो बहुव्रीहि। जब किसी संख्या वो भी पहले वाले पूर्व पद में आ रही है तो द्विगु। और <clears throat> जहाँ पे है जो या के समान हमारा यूज होता है रिलेशन के लिए, उनके बीच में शब्दों के पूर्व पद और उत्तर पद के बीच में, तो कर्मधारय। और जब हमारा उत्तम पद प्रधान होता है मेनली, और कर्मधारय में भी उत्तम पद पद ही प्रधान होता है। और जब हमारा नॉर्मली उत्तम पद प्रधान होता है तो हमारा वो तत्पुरुष समास हो गया। तत्पुरुष बहुत सारे तरीके को हो गए, तो जितने तरीके के कारक चिन्ह होते हैं उतने ही तत्पुरुष समास होते हैं। बस कर्ता को छोड़ दो और संबोधन को छोड़ दो, तो उनके बीच में जो वर्ड यूज होता है, जैसे स्वर्ग प्राप्त, ये स्वर्ग को प्राप्त, तो उस वर्ड से हम बता सकते हैं कि किस तरीके का तत्पुरुष है, ये कर्म तत्पुरुष है, क्योंकि कर्ता ने कर्म को को तो ये हमने रिवाइज किए। उसके बाद हम आए अब किस पे आए, ये हो गया बहुव्रीहि समास पे।
जो कि ये भी हमने पढ़ लिया है, पर इसके कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो इसमें कुछ बहुव्रीहि समास के एग्जाम्पल्स हैं, वो देख लेते हैं। जैसे प्रधानमंत्री, प्रधान मंत्रियों में जो प्रधान हो, तो में जो प्रधान हो, ठीक है, या है जो प्रधान है जो, तो ये इसी वजह से ये बहुव्रीहि समास है। पंकज, पंख में पैदा हो जो, या कमल के लिए बोलते हैं, ठीक है। इसी तरीके से विषधर, विष को धारण करने वाला मतलब सर्प, मतलब उसका हर एक वर्ड का मीनिंग तो कुछ और है ही, और ये वही लिस्ट रिपीटेड है। तो इस तरीके से ये काफ़ी सारे महावीर, तो महान वीर है जो, अर्थात हनुमान, एक वर्ड में भी बोल सकते हैं, बाकी इस तरीके से भी। तो बहुव्रीहि समास का मतलब सीधे से क्या है कि आप जो वर्ड लिख रहे हैं उसमें से जो पूर्व पद है उत्तर पद है वो दोनों प्रधान है ही नहीं, प्रधान तो कोई और है। जैसे यहाँ पे महावीर हनुमान, त्रिलोचन, तीन लोचन है जिसके अर्थात शिव, तो मृग नयनी, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो वर्ड्स हैं ये एग्जाम्पल में देख लेंगे। तो बहुव्रीहि में सीधे से है कि कुछ और ही मतलब प्रधान है हमारा, तीसरा कोई और वर्ड हमारा शब्द प्रधान है, ना ही पूर्व पद ना उत्तर पद। और देखते हैं तत्पुरुष और बहुव्रीहि में अंतर। तत्पुरुष और बहुव्रीहि में यह भेद है कि तत्पुरुष में प्रथम पद द्वितीय पद का विशेषण होता है। तो कह रहा है कि तत्पुरुष में प्रथम पद द्वितीय पद का विशेषण होता है। तो ये चीज़ हमने देखी थी कि जो दो पूर्व पद है प्रधान उत्तर पद है, तो उत्तर पद विशेष है, उसका प्रथम पद जो है उसका विशेष विशेषण है। ये चीज़ हमने तत्पुरुष में देखी। बहुव्रीहि में तो बात क्लियर है कि दोनों ही पद में से कोई प्रधान नहीं, किसी तीसरे की बात हो रही है, तो सीधा सा अंतर है। तो जैसे पीता, पीत अंबर, पीताम्बर, पीला कपड़ा, तो कर्मधारय तत्पुरुष है जो पीत है, तो पीत है अंबर जिसका, तो वह पीताम्बर अर्थात विष्णु, ये बहुव्रीहि हो गया। तो ऊपर एक और था जैसे नीलकंठ, तो उसकी भी <laughs> बात हुई थी, उसको दोनों तरीकों से लिखा जा सकता है। तो उसका आप अर्थ क्या बना रहे हैं, क्या लिख रहे हैं उसके एक्सप्लेनेशन में, उस पर डिपेंड करता है वो किस तरीके का समास है। उसके बाद देखते हैं द्वंद्व समास। तो चार समास हमने पढ़े। द्वंद्व समास में देखते हैं तो द्वंद्व में जिस समास पद के दोनों पद प्रधान हो तथा विग्रह करने पर और अथवा या अथवा एवं, मतलब ये और ये, ये और ये, ये और ये, मतलब ये एवं ये, इस तरीके से उसका <laughs> एक्सप्लेनेशन बने तो वो हमारा द्वंद्व समास हो जाता है। और दोनों पद प्रधान है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि दोनों पद प्रधान है, जैसे कि रात दिन, रात और दिन, सुख दुख, तो द्वंद्व समास पहचानना तो बहुत आसान है, द्विगु समास पहचानना बहुत आसान है, द्वंद्व पहचानना बहुत आसान है। तो कुछ इस तरीके के बहुव्रीहि भी पहचानना आसान है। तो देखो द्विगु, द्वंद्व, बहुव्रीहि, तीन समास तो बहुत आसान है पहचानना। फिर तत्पुरुष और कर्मधारय था। उसके बाद जैसे दाल चावल, भाई बहन, माता पिता, ऊपर नीचे दोनों इक्वल इंपॉर्टेंस रखते हैं, दोनों प्रधान है और बीच में और लगता है। तो इस तरीके से अब बात करेंगे त्र्यंबक। त्र्यंबक क्या है? आ, <clears throat> मतलब इसका कुछ और मीनिंग होगा जो किसी <laughs> और इंसान है किसी के लिए इंडिकेट कर रहा है, तो वो हमारा बहुव्रीहि समास हो गया त्र्यंबक इस वजह से। दशानन ये तुमने वहाँ देख ही लिया था, तो ये भी बहुव्रीहि समास हो गया। चतुर्भुज, ठीक है, चार भुजाओं वाला, तो ये भी बहुव्रीहि समास हो गया हमारा।
चतुर्भुज मतलब विष्णु जी के लिए बोल सकते हैं या किसी और भगवान के लिए बोल देते हैं, तो ये भी बहुव्रीहि हो गया। और देखते हैं पीताम्बर, पीताम्बर हमारा बहुव्रीहि भी हो गया, और हमने ऊपर क्या देखा था कि ये हमारा कर्मधारय तत्पुरुष या तत् कर्मधारय भी हमारा होता है। बस किस तरीके से देख रहे हैं, तो नॉर्मली पीताम्बर को आप बहुव्रीहि ही बोले, इनमें एक शब्द बहुव्रीहि समास है वो हमें बताना है। तो इसमें से जो है वो नी, नीलकंठ, नीलायकंठ जिसका मतलब अर्थात शिव। फिर निम्नलिखित में से द्वंद्व समास बताना है। द्वंद्व की क्या बात करी थी, बीच में डैश लगता है या और लगता है, तो राम और रहीम, तो ये हमारा दोनों इक्वल इंपॉर्टेंस रखते हैं, तो ये हमारा द्वंद्व समास हो गया। उसके बाद अव्ययी भाव समास, ये छठवां समास आया। तो अव्यय भाव, अव्यय भाव का लक्षण है कि जिसमें पूर्व पद की प्रधानता हो, मतलब ये क्या बोलेंगे कि ये तत्पुरुष का एकदम अपोजिट है, ये तत्पुरुष जो है उसका पेयर है, ये एक तरीके से बोलेंगे अव्ययी भाव और तत्पुरुष, उसका अपोजिट है। वहां बाद वाला प्रधान है, मतलब यहाँ पे मैं बोलूंगा तो ये पूर्व पद है, ये प्रधान पद है। ये देखो इससे समझना सर्किल से, यहाँ पे क्या है, पहला वाला प्रधान है और दूसरा वाला पूर्व है, इस तरीके से इसका अपोजिट है। तो यहाँ से और अच्छे समझ में आ रहा है कंपैरिजन करके। तो पूर्व पद की प्रधानता और सा, सामासिक या समास पद अव्यय हो जाए उसे अव्ययी भाव समास कहते हैं। तो इसमें क्या है कि सामासिक या समास पद जो है वो अव्यय हो जाए। सरल शब्दों में बोला जाए, जिस समास का पहला पद पूर्व पद अव्यय हो अथवा प्रधान अव्यय भी हो और प्रधान भी हो, उसे अव्ययी भाव समास कहते हैं। जैसे कि देख लेते हैं अभी इस समास में समूचा पद क्रिया विशेषण अव्यय होता है। जो पूरा पद है वो हमारा क्रिया विशेषण अव्यय होता है। इसमें पहला पद उपसर्ग आदि जाति का अव्यय होता है। अब ये थोड़ा सा इसलिए समझ में नहीं आएगा क्योंकि अभी उपसर्ग और प्रत्यय नहीं पढ़ा है, अव्यय नहीं पढ़ा है, इस वजह से थोड़ा सा इसमें <coughs> प्रॉब्लम हो सकती है। आदि जाति का अव्यय होता है और वही प्रधान होता है। जैसे प्रतिदिन, एग्जाम्पल से समझ लेते हैं, प्रतिदिन, यथासंभव, यथाशक्ति, ठीक है, बेकाम, अव्यय मैंने पहले भी शायद बता ही <laughs> दिया है शॉर्ट में। तो जिसको बदला नहीं जा सकते, जिसमें चेंज नहीं किया जा सके, व्यय, उसमें अव्यय, व्यय नहीं किया जा सकते, तो वो अव्यय। तो ऐसे शब्द कौन से होते हैं, जैसे ये शब्द है प्रति, आ, यथा, अनु, भर, हाथ, तो ये हमें अव्यय वाले शब्द हैं ये सारे। तो पूर्व पद यहाँ पे क्या है, अव्यय, और ये उत्तर पद है, तो ये सपस पद बन गया है प्रतिदिन। तो इस तरीके से तो पूर्व पद यहाँ पे अव्यय होता है, वो सिंपल सा वो अव्ययी भाव समास हो जाता है। तो अव्यय भाव समास की पहचान के लक्षण अव्यय भाव समास को पहचानने के लिए निम्नलिखित विधियों अपनाई जा सकती हैं, ठीक है, अलग अलग विधि अपनाई सकती हैं। जैसे कि यदि समस्त पद के आरंभ भर में भर, निर, प्रति, यथा, ये सारे अव्यय हैं, बे, आ, ब, उप, यावत, अधि, अनु आदि उपसर्ग या अव्यय, इनको मैंने उपसर्ग या अव्यय दोनों मतलब बोल सकते हैं। उपसर्ग भी मैंने बता दिया था जब संधि पढ़ी थी उसके शुरू में कि उपसर्ग जो उसके पहले लगता है हमारे मेन वर्ड के पहले, शब्द के पहले जो हमारा ऐड होता है, और जो चीज़ शब्द के बाद ऐड होती है तो वो हमारा प्रत्यय हो जाता है। तो जो इनको उपसर्ग भी बोला है, अव्यय को हम उपसर्ग भी बोल सकते हैं क्योंकि इनको हम शुरू में जोड़ रहे हैं, क्योंकि ये वर्ड कुछ इस तरीके के हैं जिनको बदला नहीं जा सकता, तो ये अव्यय हैं। और इनको जोड़ा कहाँ जा रहा है, इसको ऐड कहाँ किया जा रहा है, इसको देखते हुए इनको उपसर्ग बोला गया है। मतलब अव्यय हमारे प्रत्यय भी हो सकते हैं, जो अव्यय बाद में जोड़े जाते हैं वो प्रत्यय कहलाएंगे, और जो अव्यय शुरू में जोड़े जाते हैं वो उपसर्ग कहलाएंगे। तो ये चीज़ है यहाँ पे, तो उपसर्ग और अव्यय है, है। जैसे यथाशक्ति, प्रत्येक, उपकूल, निर्विवाद, अनुरूप, आजीवन आदि। यदि समस्त पद, पद वाक्य में क्रिया विशेषण का काम करे तो समस्त पद है जो वाक्य में क्रिया विशेषण का काम करता है। जैसे कि उसने भरपेट खाया, तो ये जो भरपेट है ये हमारा क्या है, अव्ययीभाव समास है। तो खाने की जो खाना खाया क्रिया है उसके लिए ये क्रिया विशेषण का काम कर रहा है। तो जो अव्ययीभाव समास के जो शब्द होते हैं वो एज अ क्रिया विशेषण भी काम करते हैं कभी-कभी। अब एग्जाम्पल मतलब कुछ क्वेश्चन देखते हैं निम्नलिखित में से यथाशक्ति में कौन सा समास है। अभी हमने पढ़ा इसमें यथा आ रहा है और एज अ उपसर्ग आ रहा है, इस वजह से ये अव्ययीभाव हो गया। आजन्म शब्द में समास है, तो आजन्म आप ये भी हमारा उपसर्ग बोलेंगे और इसको अव्यय भी बोलेंगे आ को, इस वजह से अव्ययीभाव हो गया। कमल नयन में कौन सा समास है, तो कमल <coughs> नयन, तो नयन जो कमल जैसा है, तो ये विशेषण विशेष वाली बात यहाँ पे चल रही है, तो इस वजह से ये कर्मधारय हमारा समास हो गया। और इसमें बाद वाला जो शब्द है ये प्रधान है, नयन प्रधान है। नयन जो कमल जैसा है या नयन जो है कमल, या जो, अ, मतलब है जो कमल, तो ये, ये जो शब्द होता था है जो कमल, तो ये जो शब्द था ये किसके लिए था, ये हमारा कर्मधारय में यूज होता था, वहाँ पे बताया था, इस वजह से ये कर्मधारय हो गया हमारा। तो नयन है जो कमल। उसके बाद, अ, ये हमारे पूरे हो गए। ओके, तो छह हैं अव्ययी भाव। <laughs> अव्ययी भाव हमने देखा जहाँ पे अव्यय एज अ उपसर्ग यूज हो रहा है। उसके बाद हमने <laughs> और क्या देखा था, पांचवा द्वंद्व समास जिसमें और लगता है, ठीक है, डैश ज़्यादातर डैश लगाई होता है, जैसे माता पिता दूध दे हर में डैश लगाए इनके बीच में, ये इनकी पहचान है। उसके बाद बहुव्रीहि समास, यहाँ पे दो शब्द मिलके या दो पूर्व पद और उत्तर पद मिलके किसी और के ही प्रधानता के बारे में बात कर रहे हैं। उसके बाद हमारा बहुव्रीहि हो गया और द्विगु समास और द्वंद्व कहाँ गया, ये द्वंद्व समास, हाँ द्वंद्व वही है और वाला, द्वंद्व की बात हो गई, बहुव्रीहि की बात हो गई। द्विगु समास जहाँ पे जो पूर्व पद है वो किसी नंबर को संख्या को डिनोट कर रहा है, तो ये द्विगु समास हो गया। जैसे सप्त सिंधु दोपहर, तो ये द्विगु समास हो गया। फिर हमारे कर्मधारय बचे और तत्पुरुष बचे। तत्पुरुष के काफ़ी सारे <laughs> टाइप है, मतलब ऑन विद रेस्पेक्ट टू कारक, तो ये हो गया। अब इसके बारे में क्वेश्चंस देख लेते हैं कुछ समास के बारे में। और ये जो सेवेंथ वाला समास है ये हमारा नॉर्मली यूज नहीं होता है। ओके, तो मेन छह समास है हमारे। अब क्वेश्चंस देखते हैं तो उसके बाद आगे फिर देखेंगे क्या किया जाए। समास के ऊपर इकतीस क्वेश्चन है। तो समास योजना की दृष्टि में इनमें से एक अशुद्ध युग्म है, मतलब अशुद्ध मतलब वो गलत मैच हो रहा है, जैसे सत सही, तो कोई यहाँ दिगु है ये, क्योंकि सात आ रहा है दिगु आ रहा है, ये सही है। तुलसी से कृत, तो ये भी हमारा तुलसी कृत तत्पुरुष है।
ठीक है। मंदोदरी बहुव्रीहि समास, देखो मंदोदरी, अब इस, इसका कुछ मीनिंग हो मुझे नहीं पता मंदोदरी, बट मंदोदरी मतलब मंदो और दरी कुछ अलग अलग वर्ड होंगे, ये खुद में प्रधान नहीं है। मंदोदरी रावण की पत्नी के बारे में बोल रहे हैं, तो इस वजह से बहुव्रीहि समास। और मरणासन, मरणासन अव्ययी भाव समास है नहीं, क्योंकि देखो अव्ययी भाव में जो शुरू में यूज होता है वो ये मरण जो शब्द है, इसमें मरणासन में मरण के आसन में मतलब मरते हुए स्थिति में बिल्कुल जो मरने वाला है, तो मरण जो शब्द है वो अव्यय नहीं है, इस वजह से ये अव्ययी भाव समास नहीं होगा, तो ये गलत है, ये अशुद्ध है। युग्म, युग्म मतलब पेयर को बोलते हैं, युग्म जो शब्द है, युग्म मतलब हमारा पेयर। उसके बाद फिफ्थ को देखते हैं, निम्नलिखित में से द्वंद्व समास कौन सा? द्वंद्व सीधे से राम नहीं, मतलब इसमें डैश लगता है या और आता है जब उनको ब्रेक कर लेते हैं। उसके बाद देखते हैं चौराहा शब्द में समास है, तो चौराहा में देखो चार राहों वाला, तो चार आ गया तो सीधे से हमारा द्विगु समास हो जाएगा, संख्या आ गई। सतसई हमारा ये हमने देख ही लिया, द्विगु समास हो गया। उसके बाद हमारा देखते हैं थर्ड, यथाशक्ति, यथा हमारा अव्यय है और एज अ उपसर्ग यूज हो रहा है, तो इस वजह से ये अव्यय भाव समास हो गया। तो अगर बेसिक सी उनके बारे में आपको पहचान पता है तो तुरंत आप आंसर दे सकते हैं। जैसे कि दिन रात पद के लिए यही समास का विकल्प <laughs> चाहिए, सही समास का, तो दिन और रात, ठीक है, दिन रात, इसमें डैश नहीं लगाया फिर भी दिन और रात करके इसको लिख सकते हैं, तो ये द्वंद्व समास हो गया, ठीक है, जहां और आता है। तत्पुरुष समास का उदाहरण बताना है हमें। तत्पुरुष में क्या है कि बाद वाला जो पद है वो प्रधान होना चाहिए, जैसे कि राष्ट्रपति, राष्ट्रपति, तो ये हमारा, हमने वहाँ एग्जाम्पल में भी दिखा था, ये प्रधान है, <coughs> पति प्रधान है, इस वजह से तत्पुरुष समास। तो ये सेवन हो गए। उसके बाद और देखते हैं दशानन में कौन सा समास है। तो देखो दशानन में दश तो शब्द आ रहा है, बट दशानन मिलके कुछ और के बारे में ही बात कर रहा है, रावण के बारे में, तो इस वजह से ये बहुव्रीहि समास हो गया। फिर देखते हैं थर्टी पे, निम्नलिखित में से शताब्दी में कौन सा समास है। शताब्दी में सौ सालों का समय को शताब्दी बोल देंगे, तो इस वजह से ये हमारा द्विगु समास हो गया, सौ यहाँ संख्या आ गई। कमल नयन, ये भी एग्जाम्पल में देखा था, कमल है जो नयन, तो है जो आ रहा है, इस वजह से यहाँ कर्मधारय समास हो गया। उसके बाद और देखते हैं फोर्टीन में आते हैं, निम्नलिखित में से माता पिता, माता और पिता, तो ये द्वंद्व समास हो गया। उसके बाद द्वंद्व समास का उदाहरण है तो और आना चाहिए, तो कलम दवात, फिर पथ भ्रष्ट, आजीवन, आजीवन तो बिल्कुल नहीं है, पथ भ्रष्ट भी नहीं है, माखन और चोर नहीं, कम कलम और दवात हम लिख सकते हैं, तो कलम दवात हमारा हो गया द्वंद्व समास। उसके बाद देखते हैं कंकर पत्थर में प्रयुक्त समास है, तो ये भी द्वंद्व, कंकर और पत्थर, और पत्थर, ठीक है, कंकड़ और पत्थर। उसके बाद यथाशक्ति, यथा देखते ही तुरंत लगा देंगे अव्ययीभाव समास। उसके बाद ट्वेल्थ पे आते हैं, निम्नलिखित में से तत्पुरुष समास का उदाहरण कौन सा है। तो जो उत्तर पद है वो प्रधान होना चाहिए, तो पीला और नीला, ये तो हमारा द्वंद्व हो गया। पंचवटी, तो इसमें पांच आ गया तो <laughs> द्विगु हो गया। पीताम्बर, ये बहुव्रीहि भी हो गया और हमारा इसको कर्मधारय भी कभी-कभी यूज कर सकते हैं, ठीक है, अलग सेंस में। तो पीला है जो अंबर, तो तब, और राजकुमार, ये सीधे से राजकुमार जो है कि राजा का कुमार, ये हमारा केवल और केवल तत्पुरुष होगा। आ जन्म, इसमें आ जो है ये अव्यय है और उपसर्ग है, तो इस वजह से ये अव्ययी भाव समास हो गया। फिर ट्वेल्थ हमारा डी है और सिक्सटीन हमारा ए है। देखो ट्वेल्थ डी है और सिक्सटीन हमारा ए है। उसके बाद चतुर्भुज, चार भुजाओं वाला, तो ये हमारा बहुव्रीहि हो गया, और द्विगु भी हो सकता है। एक युग अशुद्ध है, यहाँ अशुद्ध बताना है कौन सा युग में, तो वो अशुद्ध वाला युग हमको ढूंढना है। जैसे भरपेट, वो अव्यय भाव, तो भर जो शब्द है वो अव्यय है असल में, ठीक है, उसका, उसको चेंज नहीं कर सकते, भर तो अव्यय है तो ठीक है अव्यय भाव। गाय बैल कर्मधारय, तो देखो ये बिल्कुल ही गलत है, गाय और बैल, इसमें कोई रिलेशन, गाय बैल के बीच में क्या रिलेशन है, या फिर ये किसी और के बारे में ये शब्द नहीं बता रहा है, तो गाय और बैल होगा, तो ये हमारा द्वंद्व समास हो जाएगा, तो ये इसका सही ऑप्शन है, क्योंकि ये कर्मधारय नहीं द्वंद्व है। माखन चोर तत्पुरुष समास, तो जो चोरी करता है माखन, तो वो माखन चोर तत्पुरुष। और हसमुख हमारा बहुव्रीहि। उसके बाद आते हैं सेवनटीन पे, जिस समास <laughs> में दोनों पद समान रूप से प्रधान हो, ठीक है, उसे क्या कहते हैं, तो वो हमारा द्वंद्व समास हो जाता है, ठीक है। दोनों पद <laughs> जैसे यहीं पे था, गाय बैल, गाय और बैल, माता और पिता, भाई और बहन, तो ऐसा केवल और केवल द्वंद्व समास में हो सकता है कि दोनों ही पद प्रधान हो, ऐसा बाकी किसी में नहीं होता। द्विगु में देखो, द्विगु की <laughs> द्विगु की क्या पहचान है कि जिसका पहला पद संख्यावाची होता है, संख्या के बारे में बताता है। अव्ययी भाव जिसमें पहला पद <laughs> अव्यय होता है। बहुव्रीहि जो दोनों पद मिलके किसी और की प्रधानता की बात करते हैं। जैसे अब बीचों बीच में कौन सा समास है, समास है, तो देखो बीचों और बीच ये दोनों ही एक तरीके से अव्यय वाले शब्द हैं, तो पहला जो शब्द है वो हमें चेक करना है, वो अव्यय है, तो ये अव्ययी भाव हमारा समास हो जाएगा, जो पहला <laughs> शब्द है। अब आता है राजपुरुष, तो <clears throat> ये किस तरीके में कौन सा समास है, तो यहाँ पे हमारा तत्पुरुष समास ही यूज हो रहा है, क्योंकि इसमें जो डोमिनेंट कर रहा है वो पुरुष है, ठीक है, उत्तर पद डोमिनेंट समर अपना दिखा रहा है, तो इस वजह से तत्पुरुष हो गया। कर्मधारय होगा नहीं, द्विगु होगा नहीं, बहुव्रीहि होगा नहीं, ये हो गए। उसके बाद <clears throat> जैसे चरण कमल, कमल के समान चरण, नील गगन, चंद्रमुख, ये तो पहचान सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। निम्नलिखित पदों में से कौन सा पद अव्ययी भाव समास नहीं है, वो कह रहा है नहीं है, तो बाकी तीन है, तो प्रति और प्रत और यथा, ये तीनों अव्ययी भाव हो गए, तो बचा कौन सा, राजपुत्र, ये अव्यय भाव नहीं है। इधर आते हैं, इनमें से एक शब्द बहुव्रीहि समास है, मतलब वो शब्द किसी और के बारे में ही बता रहा है, पूरा जो सम, समास बन गया, तो नीलकंठ और शिव के बारे में बताते हैं, तो ये हो गया। उसके बाद त्र्यंबक, ये भी हमारा बहुव्रीहि हो गया, ये हमने देखा था एग्जाम्पल में। अब यहाँ <coughs> इसका वो दिया है त्र्यंबक मतलब तीन आंखों वाला, एक्सप्लेनेशन दिया है, त्र्यंबक मतलब तीन आंखों वाला, मतलब अर्थात शिव, इस वजह से ये बहुव्रीहि समास हो गया। और चरण कमल, तो ये हमारा कैसा समास है, ये हमारा कर्मधारय समास है। कमल <coughs> जो जिस समास के समस्त पद होने वाले पद, ठीक है, रुक जाओ, चरण कमल के में कर्मधारय समास है, जिस समास के समस्त होने वाले पद समानाधिकरण हो, अर्थात विशेष विशेषण हो या उपमेय उपमान का संबंध हो, कर्मधारय समास होता है, जैसे चरण कमल, नील गाय, प्रिय सखा। तो मतलब यहाँ सिंपल <laughs> ज़्यादा कुछ पहचानने के लिए नहीं है, यहाँ पे विशेष और विशेष विशेषण वाली बात आती है। तो चरण कमल या कमल नयन, ये हमारे इस तरीके के हो गए। उसके बाद आता है चौराहा, यहाँ पे चार आ गया तो ये सीधे से द्विगु हो गया। द्वंद्व मतलब और वाला, जहाँ दोनों पद प्रधान होते हैं दोनों, तो ये द्विगु हो गया। निम्नलिखित में से तत्पुरुष समास का उदाहरण नहीं है, तत्पुरुष का उदाहरण नहीं है मतलब बाकी तीन होंगे। तो राजकुमार तत्पुरुष का उदाहरण है, यज्ञ वेदी तत्पुरुष का उदाहरण है, और ग्राम वासी, ग्राम में रहने वाले तत्पुरुष का उदाहरण है। वासी मतलब प्रधान पद वेदी कुमार और वासी हमारे प्रधान पद है जो उत्तर वाले हैं। <laughs> बचा कौन सा? आ जन्म, ये हमारा अव्ययी भाव समास है आ की वजह से। उसके बाद निम्नलिखित किस एक में कर्मधारय समास नहीं है, वो कह रहा है कर्मधारय समास नहीं है, मतलब बाकी तीन में होगा। लड़का भूख से <coughs> अधमरा हो गया, तो अधमरा जो शब्द है ये कर्मधारय समास है। ओके, मरा लेकिन आधा, मतलब ये विशेषण और विशेष वाली बात हुई। तुम्हें अपना भला बुरा स्वयं सोचना चाहिए, भला बुरा ये भी, ये कुछ और तरीके का है, मतलब ये भी कर्मधारय ही है। बुरा लेकिन भला, मतलब यहाँ पे ये भला बुरा द्वंद्व नहीं होगा, बस ये चीज़ है, क्योंकि वो कह रहे हैं कर्मधारय कहाँ नहीं है, तो बचे हुए तीन में तो कर्मधारय होना चाहिए। फिर विवाह संबंध में <laughs> ऊंच नीच देखना पड़ता है, तो ये <laughs> डी वाले में कर्मधारय हमारा नहीं है। तो उठो दिया बत्ती का समय हो गया, यहाँ पे कोई भी कर्मधारय नहीं है, दिया और बत्ती, तो ये चीज़ यहाँ पे हो गई। ये थोड़ा सा अलग क्वेश्चन था। फिर आते हैं, ये तो हो ही गया है, और आते हैं सत्ताईस पे कि सप्त ऋषि में समास है, क्योंकि यहाँ पे संख्या आ गई तो यहाँ पे द्विगु समास हो गया सीधे से। पीताम्बर हमारा बहुव्रीहि हो गया, समास यहाँ खत्म होता है।